दोस्तो ये स्टार जो आप अपने स्क्रीन में देख रहे हो वो एक ऐसा स्टार है जो अपना साइस थोड़ी देर में बदलता रहता है लेकिन सवाल ए है कि ये आखिर ऐसा कर कैसे पाता है और इस स्टार के पीछी ये पूच जैसी चीज़ क्या उड़ रही है और वो ही दू स्टोरीपीडिया के आज की इस एपिसोड में हम इसी तरह के कुछ स्ट्रेंज बट इंट्रेस्टिंग प्लैनेट्स और स्टार्स के बारे में बताने वाले है तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना नंबर पाच पर है ग्लीस 581C दोस्तो ये प्लैनेट हमारे सोलर सिस् हमेशा उसकी सूरच की गर्मी की वाज़े से जलता रहता है और वही दूसरा हिस्सा हमेशा बर्व से ढहका हुआ होता है और ऐसा इसलिए है क्योंकि अपने हो स्टार के काफी करीब है और सिर्फ 13 Дिनों में ही ये प्लैनेट अपने स्टार का एक चगर पूरा कर लेता है सा और ऐसा इसलिए है क्योंकि इन दोनों ही हिस्से के बीच के हिस्से में टेंपरिचर लाइफ के लिए काफी ज्यादा आइडियल है। क्योंकि यहाँ नाही ज्यादा गर्मी है और नाही ज्यादा थंडी। साइन्टिस्टों का तो ये भी मानना है कि यहां एक्स्ट्रीमोफाइल नाम का ये माइक्रो और्गेनिजम भी पाया जा सकता है नंबर चार पर है मीरा स्टार इस सितारे को ओमिक्रोसेटी के नाम से भी जाना जाता है और इसका साइज हमारे सूरत से करीब 700 गुना ज्यादा बड़ा है ये बड़ा ही अजीब सितारा है जिसे 13. August 1596 को खोजा गया था लेकिन जब ये स्टार साइन्टिस्टों को मिला था तब ये काफी ज्यादा छोटा था पर बाद में जब इसे साइन्टिस्ट द्वारा अब्जर्ब किया गया तब ये पता चला कि ये सितारा किसी अन्नोन रीजन के चलते काफी तेजी से अपना साइज बड़ा रहा था और कुछी वक्त में ये सितारा अपने ग्रूप का सबसे बड़ा स्टार बन गया लेकिन बाद में वो स्टार वापस से छोटा होने लगा और एकदम से वहां से गाय भी हो गया लेकिन वापस से ठीक 15 साल बाद वो सितारा साइन्टिस्टों को दिखाई दिया जिसके बाद साइन्टिस्ट ने अब्जर्ब किया कि वो स्टार इस चीज़ को कंटिन्यूसली रिपीट कर रहा है पर एक अन्पैटर्न वेज में जिस कारण साइन्टिस्ट ने इसे मिरा न स्टीन में साइन्टिस्टिस अमेजिंग स्टार की स्टडी करने के लिए गैलिक्स टेलिस्कोप को भेजते है तब उन्हें पता चलता है कि मिरा के पास उसकी खुद किये गैस की टेल भी मौजूद है जिसकी लंबाई 13 लाइट येर्स की है और मिरा इस टेल में जितना गै 1370 लाइट येर की दूरी पर एक सिगनस कॉंस्टिलेशन में स्थित है और इस टारे को सबसे पहले केपलर टेलिसकोप द्वारा खो जा गया था और तभी से ही ये सितारा साइन्टिस्ट और बाकी लोगों के भीच चर्चा का विशय बना रहा है जिसका सबसे बड़ा ब्राइटनेस एक पर्टिकुलर पैटन में चेंज होता है पर इस सितारे के साथ ऐसा नहीं है क्योंकि टैबी स्टार का ब्राइटनेस अचानक से करीब 20% तक हो जाता है और कुछी देर बाद वापस से नॉर्मल कंडिशन में आ जाता है और साइन्टिस्टों की माने तो य J1407b ये एक्जो प्लैनेट हमारे सोलर सिस्टेम से लगबग 420 लाइट एर की दूरी में स्थित है इस प्लैनेट को लॉर्ड ऑप दर रिंग्स के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि ये प्लैनेट दिखने में काफी ज्यादा बड़ा है और इसके कुल मिला कर 30 रिंग्स और ये टोटल 120 मिलियन किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है ये एरिया उतना ही बड़ा है जितना हमारे सूरच और चांद के बीच की दूरी है इन फैक्ट अगर हम इसके सैटन को इससे रिप्लेस कर दे तो हम रात को इसके रिंग्स को अपनी खुली आखों से देख भी एक प्लैनेट यानि कि जुपिटर से भी पंदरा गुना ज्यादा बड़ा माना जाता है और तो और ये हमारे सोलर सिस्टेम से 104 लाइटेयर की दूरी में स्थित है साथ ही इस प्लैनेट को हमारे गैलेक्सी का सबसे लोनलियस प्लैनेट भी कहा जाता है क्यूंकि इस प्लै प्लैनेट का एक साल हमारे धर्ती में बिदाए गए 10 लाग सालों के बड़ाबर होता है। जब हमारे साइन्टिस्ट को ये प्लैनेट मिला था तब उन्हें इस बात का अंदाज़ा बिलकुल नहीं था। क्योंकि उनको लगता था कि ये प्लैनेट एक डौर्फ प्लैनेट है जो यूनिवर्स में इधर उधर भटक रहा है। एक ट्रिलियन किलोमेटर दूर होने के बाद भी साइन्टिस्ट ने इसके स्टार को खोज निकाला और इसका इतना बड़ा ओर्बिट होने के चलते ये प्लैनेट और स्टार हमारे दौरा खोजा गया अब तक का सबसे बड यूटिफिकेशन मेल को अन कर दीजिए क्योंकि मैं ऐसे वीडियो हर हफ्ते लाता रहता हूँ तो मिलता हूँ आप से अगले वीडियो में और हमेशा की तरह हैंक्स फर वाचिंग